नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। तो आज के VIDEO LECTURE में हम कुछ ऐसे हेल्थ प्रॉब्लम और उसके सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे। जैसे कि यहाँ पे है जो हम पहला हेल्थ प्रॉब्लम देख रहे हैं कि जो आपके फेफड़े हैं, जो आपके लंग्स है, वहां पे पानी भर गया है। तो यहाँ पे जो हम ये वीडियो में देख रहे हैं उस तरह से जो फेफड़ों की जो अंदर की जो हालत होती है वो खराब होने लगती है धीरे धीरे और वहां पे पानी भरने लगता है। फिर फेफड़ों में जो है वो सूजन आ जाती है, कि जिसको मेडिकल टर्म्स में हम ऐसे कंडीशन कहते हैं कि वहाँ पे जो है वो इन्फ्लेमेशन हो चुका है, पल्मोनरी इडीमा जैसी कंडीशन जो है वो प्रोड्यूस हुई है। फिर तीसरा हम देखें तो बलगम आपका बहुत ज़्यादा बन रहा है, मतलब कि जो बलगम होता है, जो फ्लैम होता है, वो आपके शरीर के अंदर, आपके छाती के अंदर काफ़ी ज़्यादा जो है वो बन रहा है और वो आसानी से बाहर भी नहीं निकल रहा। फिर जो खांसी भी ऐसी आती है कि जो बलगम वाली आती है, कि जो आप यहाँ पे ये पीक में देख रहे हैं तो उस तरह से जो काफ़ी ज़्यादा बलगम बनाने वाली खांसी आने लगती है। फिर फेफड़ों में जो है वो पस जमा होने लगता है और आ, कुछ लोगों को उसके कारण डायरिया भी होते हैं और भूख कम हो जाती है। और कई बार क्या होता है कि काफ़ी ज़्यादा पसीना आता है और ठंड लगने लगती है, मतलब कि किसी भी सीज़न में आपको ठंड लगती है, कि ऐसा नहीं कि ठंड के मौसम में ही ठंड लगे, पर अगर समर की सीज़न है और मानसून है तो भी आपको जो है वो ठंड लग सकती है ये बीमारी के अंदर। तो ये जो सभी सिम्टम्स है वो हमें इंडिकेट करते हैं कि न्यूमोनिया की बीमारी हो सकती है, कि स्पेशली जो न्यूमोनिया होता है वो बीमारी के अंदर आपके जो फेफड़े होते हैं उसके अंदर जो है वो पानी भर जाता है। तो ये जो सभी हेल्थ प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करने के लिए कौन सी दवाइयाँ यूज होती है, फिर ये प्रॉब्लम कैसे हो सकता है और कैसा इसका निदान हो सकता है, तो डिटेल में सीखते हैं आज के VIDEO LECTURE में न्यूमोनिया के बारे में। तो शुरुआत करते हैं उसके बेसिक से। तो न्यूमोनिया यानी कि ऐसे मेडिकल कंडीशंस के जिसके अंदर हमारे जो फेफड़े होते हैं, जो लंग्स होते हैं, वहां पे सूजन आ जाती है और स्पेशली जो वहां पे स्मॉल एयर सैक्स होते हैं कि जिसको हम एल्वियोली कहते हैं, वो उसमें अफेक्ट होते हैं, वहां पे पानी भर जाता है और ये एक टाइप का आरटीआई यानी कि रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन है। तो जो बाजू में वीडियो है वहां पे आप जरूर से देखें कि जिसमें एल्वियोली का बाग दिखाया गया है। तो ये जो एल्वियोली होते हैं वहां पे स्पेशली पानी भर जाता है, वहां पे काफी ज्यादा बलगम जमा होने लगता है और जो मेडिकल कंडीशन प्रोड्यूस होती है वो मेडिकल कंडीशन को हम न्यूमोनिया की बीमारी कहते हैं। तो अब समझते हैं उसके रीजन के बारे में। तो कौन से ऐसे रीजन है कि जिसके कारण ये न्यूमोनिया का प्रॉब्लम हो सकता है। तो सबसे पहला एक रीजन बनता है बैक्टीरिया, कि जो अलग-अलग बैक्टीरियाज होते हैं जिसमें भी स्पेशली जो न्यूमोकोकल बैक्टीरियाज होते हैं उसके कारण ये प्रॉब्लम हो सकती है। फंगाई के कारण हो सकता है, वायरसेस के कारण भी हो सकता है, कि जैसे कि यहाँ पे जो हम देख रहे हैं स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया करके जो बैक्टीरिया आते हैं उनके इन्फेक्शन के कारण भी न्यूमोनिया हो सकता है। फिर जो इन्फ्लुएंजा वायरस होता है उसके कारण भी ये प्रॉब्लम हो सकती है कि जिसको हम ह्यूमन इन्फ्लुएंजा वायरस कहते हैं। फिर जो रेस्पिरेटरी साइनसाइटियल जो वायरस है आरएसवी, उसके कारण भी न्यूमोनिया की कंडीशन प्रोड्यूस हो सकती है। फिर जो सार्स कोविड नाइन्टीन जो वायरस है उसके कारण भी ये सिम्टम जो है वो देखने को मिलता है और आगे जाके न्यूमोनिया का प्रॉब्लम हो सकता है। तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो हमारी न्यू बुक है डिसीज एंड ट्रीटमेंट, बीमारी और उनका उपचार, कि जैसे आज हम यहाँ पे न्यूमोनिया के बारे में सीख रहे हैं और उसके उपचार के बारे में सीख रहे हैं, ऐसे ही बहुत सारे बीमारियों के बारे में आपको सीखना अच्छा लगता है, उनके उपचार के बारे में सीखना अच्छा लगता है, तो आप हमारी ये जो बुक है उसको जरूर से परचेस कर सकते हैं। तो ये बुक को परचेस करने के लिए यहाँ पे दिए गए नंबर पे आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। टॉपिक पे वापस आते हैं और उसके सिम्टम समझ लेते हैं। तो न्यूमोनिया के बहुत सारे अलग-अलग सिम्टम्स हैं। तो आ, पहले तो जैसे हमने आगे देखा कि जो फीवर आ सकता है पेशेंट को, ठंड लग सकती है, उसके अलावा जो स्किन है वहाँ पे आपको जो है वो ठंडी स्किन हो चुकी है ऐसा आपको महसूस होता है। फिर फ्लैम आता है कि जिसको हम बलगम कहते हैं, और थकान लेती है, बॉडी में पेन रहता है, जॉइंट पेन करता है, नोजिया वॉमिटिंग हो सकती है, हार्ट रेट जो है वो आपके इंक्रीज हो सकते हैं यहाँ पे, और ब्लड प्रेशर पेशेंट का कम होता है, मूड स्विंग्स होता है, भूख कम हो जाती है। तो ये कुछ सिम्टम्स डेवलप होते हैं, स्पेशली जो एल्वियोलीज होते हैं, जो एयर सैक्स होते हैं, वहाँ पे पानी भर जाता है, वहाँ पे काफ़ी मात्रा में बलगम भी हमें देखने को मिलती है। फिर जब कोई पर्सन को कफिंग होता है, खांसी आती है, तो उसके साथ बलगम आता है। तो अब बात करते हैं कि ये प्रॉब्लम का निदान कैसे हो सकता है और डायग्नोसिस कैसे हो सकता है। तो डायग्नोसिस हम देखिए तो चेस्ट एक्सरे यहाँ पे मेन डायग्नोस्टिक फीचर बनता है कि जो छाती का जो हमारा भाग होता है उसका एक्सरे निकाला जाता है। फिर सीबीसी ब्लड टेस्ट मतलब कि कंप्लीट ब्लड काउंट यहाँ पे किया जाता है। फिर जो एक प्रोटीन होता है सी रिएक्टिव प्रोटीन, उसका टेस्ट किया जाता है। तो यहाँ पे आप टेबल में उसकी डिटेल देख सकते हैं कि जब ये प्रोटीन का लेवल आपके शरीर में तीन से दस के आसपास है मिलीग्राम पर लीटर, तो हाई रिस्क रहता है प्रॉब्लम में, और जैसे जैसे उसकी मात्रा कम होती जाती है तो वो कम रिस्क माना जाता है। तो blood H S C R P test यहाँ पे खास किया जाता है कि जिससे जो बीमारी है उसमें कितना रिस्क है वो पता चल सकता है। नेक्स्ट हम देखें तो जो स्पूटम होता है उसका एनालिसिस कराना जरूरी है, उसका कल्चर टेस्ट कराना जरूरी है, because उससे पता चलेगा कि कौन से बैक्टीरिया के कारण, कौन से फूक के कारण ये प्रॉब्लम जो है वो देखने को मिल रही है। फिर ऑक्सीजन लेवल यहाँ पे चेक करना जरूरी है पेशेंट का रेगुलर लेवल पे, तो पल्स ऑक्सीमीटर से उसका ऑक्सीजन लेवल चेक किया जाता है। और अब मैं देखते हैं ट्रीटमेंट के अलग-अलग ऑप्शंस को। तो ट्रीटमेंट का पहला ऑप्शन यहाँ पे है कि पेशेंट को जो है वो अच्छे से और रेस्ट करना चाहिए कि आप घर पे ही अच्छे से आराम करते हैं और ज़रूरत पड़ने पर ही पेशेंट को हॉस्पिटलाइज किया जाए।
फिर एंटीबायोटिक का ये पूरा एक कोर्स चलता है ये बीमारी को सॉल्व करने के लिए, और अगर इन सभी तरीके से भी ठीक नहीं होता तो आगे जाके पेशेंट को हॉस्पिटल में एडमिट किया जाता है। फिर जो पेशेंट है उसको घर पे रखा हो या फिर हॉस्पिटल पे तो उसको पानी ज़्यादा दिया जाता है। फिर जो फ्रेश फ्रूट जूसेस होते हैं वो उसको दिए जाते हैं। कोकोनट वाटर एक यहाँ पे अच्छा ऑप्शन बनता है, ऑरेंज जूस भी एक अच्छा ऑप्शन बनता है, या फिर पेशेंट को जो भी जूसेस अच्छे लगते हैं वो आप उसको दे सकते हैं। फिर एक होम रेमेडी ज़रूर ट्राई करनी चाहिए हर्बल काढ़ा की। तो यहाँ पे किस तरह से हर्बल काढ़ा बनता है उसके इंग्रेडिएंट्स मैंने यहाँ पे लिस्ट किए हैं, तो आप वीडियो को पॉज करके ये सभी इंग्रेडिएंट देख सकते हैं और ये सभी इंग्रेडिएंट्स को एटलीस्ट आधे जितने कप जितने पानी में या फिर उससे भी एक कप या एक ग्लास जितने पानी में डाल के उबालना होता है और इस तरह से आप हर्बल काढ़ा जो है वो तैयार कर सकते हैं। फिर एक स्टीम इनहेलेशन का यहाँ पे अच्छा ऑप्शन बनता है ये प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए, कि जिससे क्या होता है कि जो मेडिसिन होती है कि जिसके अंदर मेंथॉल रहता है, टर्पेनियल ऑयल होता है, क्लोरोथाइमॉल, कैम्फर, यूकेलिप्टस ऑयल, तो वो आपके ब्रीथिंग के थ्रू आपके लंग्स तक जाता है कि जिससे जो कई बार क्या होता है कि जो ब्रोंकियल ट्यूब्स होती है कि जो हमारी ट्यूब होती है कि जिसके थ्रू एयर जो है वो लंग्स तक पहुंचती है, वो कई बार नैरो हो जाती है, तो वो धीरे धीरे खुलने लगती है, बलगम भी वहाँ से निकल सकता है उसके कारण, और आप जो है वो इजीली ब्रीथिंग कर पाते हैं और पेशेंट को काफ़ी अच्छी राहत मिलती है। फिर इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए और फीवर भी कम करने के लिए सुदर्शन घनवटी के ऑप्शंस रहते हैं कि जिसका डोज खासकर रहता है दो टैबलेट दिन में एक या फिर दिन में दो बार। उसी तरह से गिलोय घनवटी भी पेशेंट ले सकता है कि जिससे आपकी इम्यूनिटी बनी रहे, कि जिससे डिसीज के सामने, बीमारी के सामने फाइट बैक करने में जो है वो आसानी रहती है। तो आगे जो हमने देखा था कि ये प्रॉब्लम जो बैक्टीरिया के कारण होता है तो एंटीबायोटिक मेडिसिन यहाँ पे कंपलसरी लेनी रहती है। तो कौन से एंटीबायोटिक प्रिस्क्राइब की जाते हैं वो हम यहाँ पे एक बार देख ले। तो एजिथ्रोमाइसिन भी प्रिस्क्राइब की जाती है कि अगर आप 500 सौ का प्रिस्क्राइब करते हैं तो उसका डोज रहता है दिन में एक टैबलेट एक ही बार लेनी होती है और मेनली तीन दिन का ये कोर्स रहता है और ज़रूरत पड़ने पर उसको रिपीट किया जाता है। अगर 200 सौ की प्रिस्क्राइब की जाती है तो वन टैबलेट बीडी हो जाएगी। तो यहाँ पे मैं फिर से आपको रिमाइंडर देना चाहूँगा कि जैसे हम यहाँ पे न्यूमोनिया के बारे में सीख रहे हैं, ऐसे बहुत सारी बीमारियों के बारे में सीखने के लिए आप ये जो बुक है डिसीज एंड ट्रीटमेंट उसको जरूर से ऑर्डर कर सकते हैं। बुक को ऑर्डर करने के लिए आप हमें यहाँ पे दिए गए नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हैं। नेक्स्ट हम देखिए तो सिफाड्रॉक्सिल भी टैबलेट में एक अच्छा ऑप्शन बनता है न्यूमोनिया के दौरान। फिर जो टैक्सिम का जो ऑप्शन है, सेफेक्सिम और पोटेशियम क्लेवुलेनेट के जो टैबलेट है, फिर ओफ्लोमेक ओजेड के जिसके अंदर ओफ्लॉक्सासिन एंड ऑर्निडाजोल रहता है। तो अगर आपको मेरा ये वाला वीडियो अच्छा लगा है तो यहाँ पे क्लिक करके मेरा ये वीडियो भी देख सकते हैं और ये जो सर्कल है मेरे बाजू में वहां पे क्लिक करके मेरी चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें। So good luck and all the best. और जो भी आपके वैल्यूएबल सजेशन है वो मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर बना बचा सकते हैं। Good luck and all the best.